और आगे बरते वरुक कर लेते बड़ी खबर का सबक्त की बड़ी खबर लखना उसे सामने आ रही है जोहां निकाय चुना पर भाजपा कूर कमीटी की बैठक होने वाली है भाजपा के दूसरे चुरण के उमें द्वारों को लेकर ये बैठक होगी मुख्य मंत्री आवास प लगेगी बड़ी और एहम खबर लखना उसे आपके टिवी स्क्रिन पर है जोहां पर आज निकाय चुना पर भाजपा के उमें द्वारों को लेकर ये बैठक होने वाली है दूसरे चुरण के निकाय चुना आपको लेकर ये बैठक होने वाली है और मुख्य मंत्री योगी इंकिन बिंदूों पर चर्चा हो सकती है जी बिल्कुल बता दे तो जिस तरह से बात की जाए नगर निकाय चुनाओं की तारिकों के एलान के बाद पहले चरण का नामंकन भी हो चुका है और जो नामंकन की प्रकिया थी वो सभी में पूरी कर लिया और जिस तरह से बात की आवास पाइप काली दासमार्ट पर होगी जिसमें पता दें कि दूसरे चरण के प्रत्याशियों को लेकर मन्थन जारी है और आज ये मन्थन खत्म होता हुआ दिकाई देगा क्योंकि जिस तरह से बात करें बाती जनता पार्टी लगातार बैटकों का दौर कर रही है और जातार बैटकों के माध्यम से अपने प्रत्याशियों को चुन रही है चेतर की जनता से सर्वे के माध्यम से और बूत प्रमुकों या पन्ना प्रमुकों के माध्यम से भी राय मुसहरा कर रही है और साथी साथ बात की जाए तो कोर कमेटी की बैटक में कौन कौन सामिल होन बैठक में पैनल की लिस्ट पर अंतिम मोर लगती हुई दिखाई देगी और बारती जनता पार्टी लगातार निकाय चुनाओं को लेकर अपने वादे और अपनी कारद न्यां कि जो शैली तो बुलाई देरा यही कारड है कि बारती जनता पार्टी को पार्टी उसे अलग ब मैदान में तैकरती है और साथ ही बता देए ये बैठक जो बुलाई गई है आज बैठक के मात्यम से जो 37 जिलों में दूसरे चरण का नामंकन होना है अभी प्रत्यासियों की गोसना नहीं हुई है तो उन जिलों के लिए आज ये महतपूर बैठक है क्योंकि आने वाले समय मे अगर निकाय चुनाओं का दूसरा चरण स्टार्ट होने वाला है तो इसको लेकर ये बैठक बुलाई गई है ठीक है दिपक नजर बनाए रखिएगा आगे भी अपडेट्स लेते रहेंगे फिलहाल के लिए शुक्रिया बड़ी कबर लखना उसे आपकी टिवी स्क्रिन पर है जोहाँ पर आज निकाय चुनाओं पर भाजपा कोर कमीटी की बैठक होने वाली है बैठक की अदेक्ष्ता मुख्यमंत्री योगी आदित तनात करेंगे और इस बैठक में प्रदेश महमंत्री धर्मपाल सिंग भी मौजूद रहेंगे और साथी साथ बैठक में उपमुख्यमंत्री दोनों उपमुख्यमंत्री भी शामल होंगे